हाँ तो नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नए धर्मों का उदय, यानी कि बौद्ध धर्म और जैन धर्म के बारे में। ठीक है, ये महावीर स्वामी जी की चित्र है जो कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकार थे, और ये बौद्ध धर्म का गौतम बुद्ध जी का चित्र है जो बौद्ध धर्म के जन्मदाता या प्रवर्तक थे। देखिए हमारा क्लास रहेगा छठा क्लास है और लेसन है छः, अध्याय छः है, सब्जेक्ट है इतिहास, ठीक, और पाठ का नाम है नए धर्मों का उदय, बौद्ध धर्म और जैन धर्म। नए धर्मों का उदय में बौद्ध धर्म और जैन धर्म का उदय किस प्रकार हुआ, इसके बारे में जानेंगे, ठीक, डिटेल में। तो अगर आप चाहे यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, ठीक ना, यूपीएससी, आईएएस, आईपीएस का तैयारी कर रहे हो, चाहे आप किसी भी स्टेट सिविल सर्विस का तैयारी कर रहे हो, या फिर आप छठे क्लास में ही क्यों ना हो, सभी को मद्देनजर रखते हुए यह वीडियो तैयार किया जा रहा है। देखिए यहाँ पे एक मोटिवेशनल थॉट्स लिखा सकता है, तो यहाँ पे क्या है, जो लोग भीड़ में शामिल होते हैं उन्हें हौसलों हौसला तो मिल जाएगा। अगर आप भीड़ में शामिल होंगे तो आपको हौसला तो मिल जाएगा, परंतु आपकी हैसियत खो जाएगी, यानी कि आपकी पहचान खो जाएगी। इसलिए भीड़ में शामिल मत होइए, बल्कि भीड़ की वजह बनिए, ठीक। तो ये एक छोटी सी लाइन थी जो मेरे द्वारा लिखी गई है। अब देखिए यहाँ पे इंग्लिश वर्ड है, तो सबसे पहला है दार्शनिक। दार्शनिक को इंग्लिश में फिलोसफर बोलते हैं। सत्यापत्य कला को, स्थापत्य कला को आर्किटेक्चर बोला जाता है। संस्कृति को कल्चर बोला जाता है। प्रतीक को सिंबल बोला जाता है, ठीक। अब देखिए यहाँ पे जैन धर्म के संस्थापक, पहला क्वेश्चन क्या बनता है, जैन धर्म के संस्थापक कौन थे? तो जैन धर्म के प्रथम संस्थापक थे, प्रथम दिया गया है यहाँ पे, वास्तविक होता तो कुछ और होता, ठीक ना, इसलिए मैं यहाँ पे गौर करवा दे रहा हूँ कि जैन धर्म के प्रथम संस्थापक कौन थे, ऋषभ देव, ठीक, जैन धर्म के प्रथम तीर्थकार भी थे। दूसरा क्वेश्चन क्या है, जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक कौन थे? देखिए यहाँ पे वास्तविक है और यहाँ पे प्रथम था, ठीक, लाइन दोनों एक ही है लेकिन अलग अलग है, ये प्रथम है और ये वास्तविक है। तो जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक हैं महावीर जी। बहुत सारा गलत मैंने पोल क्वेश्चन डाला था, बहुत सारे लोग गलत जवाब दे रहे थे। देखिए नंबर थ्री में क्या है, जैन धर्म के कुल कितने तीर्थकार हुए? तो जैन धर्म में कुल चौबीस तीर्थकार हुए, जो तीर्थकारों को भगवान कहा जाता है जैन धर्म में। उसके बाद फोर नंबर क्वेश्चन क्या है, महावीर स्वामी का बचपन का नाम क्या था? तो महावीर तो बाद में नाम पड़ा, पहले उनका वास्तविक नाम था बचपन का वर्धमान। इसके नाम पर, इनके नाम पर एक ट्रेन चलती है वर्धमान हटिया, ठीक, जो बिहार झारखंड के राज्यों में चलती है। अगला हमारा क्वेश्चन है, महावीर यानी कि वर्धमान का जन्म कब और कहाँ हुआ? तो महावीर यानी कि वर्धमान का जन्म 540 ईस्वी पूर्व में, 540 ईस्वी पूर्व में कुंडन ग्राम में हुआ था, ठीक।
अगला क्वेश्चन है छः नंबर, महावीर को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई? तो महावीर को ज्ञान की प्राप्ति ऋजुपालिका नदी के तट पर बारह वर्षों की कठिन तपस्या के बाद प्राप्त हुई, ठीक, ऋजुपालिका नदी के तट पर। अगला क्वेश्चन है, जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ कौन सा है? तो कल्प सूत्र, जो कि संस्कृत भाषा में लिखा गया है, यह जैन धर्म का सबसे पवित्र ग्रंथ और सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है। नाइन नंबर एट नंबर क्वेश्चन क्या है, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकार कौन थे? तो जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकार पार्श्वनाथ जी थे, जिनके नाम पर झारखंड में एक पूरी की पूरी पर्वत का नाम दे दिया गया है, ठीक, पार्श्वनाथ, वहाँ पे एक पर्वत का नाम है। देखिए नाइन नंबर क्या है, महावीर ने अपनी शिक्षाएँ किस भाषा में दी? तो महावीर ने अपनी शिक्षाएँ प्राकृत भाषा में दी, जो कि उस समय आम लोगों की भाषा हुआ करते थे। टेन नंबर क्वेश्चन क्या है, महावीर की कठोर तपस्या का वर्णन किस जैन ग्रंथ में मिलता है? तो आचरांग सूत्र में जो है महावीर जी की कठोर तपस्याओं का वर्णन मिलता है, आचरांग सूत्र में, ठीक। उसके बाद बौद्ध धर्म की स्थापना किसने की? तो बौद्ध धर्म यहाँ पे हमारा शुरू हो जाता है। बौद्ध धर्म की स्थापना की गौतम बुद्ध जी ने। गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? देखिए, जिस प्रकार महावीर का भी वास्तविक नाम कुछ अलग था, उसी प्रकार गौतम बुद्ध का भी वास्तविक नाम कुछ अलग था। उनका वास्तविक नाम था सिद्धार्थ, जो कि उनके माता पिता ने बचपन में उनका नाम रखा था। बुद्ध का जन्म कब और कहाँ हुआ? तो पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में कपिलवस्तु के निकट हुआ था, ठीक। और इनके जन्म के सात दिन बाद ही इनका माता का देहांत भी हो गया था। चौदह नंबर क्वेश्चन क्या है, बुद्ध ने अपने प्रवचन किस भाषा में दिए? तो बुद्ध ने अपने प्रवचन पाली भाषा में दिए, जबकि महावीर ने प्राकृत भाषा में दिए, ठीक। हमारा पंद्रह नंबर क्वेश्चन बनता है, बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया? तो बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश जो दिया था वह था सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ, वाराणसी, उत्तर प्रदेश में है, ठीक ना। यहाँ पे बुद्ध ने अपना पहला प्रवचन दिया। बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति किस स्थान पर हुई? तो बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति निरंजना नदी के तट पर हुई थी, एक बोधि वृक्ष यानी कि पीपल के वृक्ष के नीचे, ठीक, जिसे बाद में बोधि वृक्ष कहा जाने लगा। हमारे कार्ले की गुफा कहाँ, अगला क्वेश्चन क्या है, कार्ले की गुफा जहाँ बौद्ध भिक्षु रहते थे यह किस स्थान पर है? देखिए कार्ले की गुफा महाराष्ट्र में है, लोनावाला के निकट, और यहाँ पे जो है बौद्ध धर्म के भिक्षु यानी कि बौद्ध धर्म के शिष्य रहा करते थे, ठीक, इस गुफा में। अगला हमारा क्या है, अठारह नंबर, उपनिषदों का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो उपनिषदों का शाब्दिक अर्थ होता है गुरु के समीप निष्ठापूर्वक बैठना, गुरु के समीप निष्ठापूर्वक बैठना, यह उपनिषद का। देखिए उपनिषदों की संख्या कितनी है, यह मैं आपके लिए क्वेश्चन छोड़ा हूँ कि उपनिषदों की संख्या कितनी है, चलिए आप बताइएगा, ठीक ना।
अगला हमारा है, मोक्ष की प्राप्ति के लिए महावीर ने कितने सिद्धांत दिए? तो मोक्ष की प्राप्ति जो जीवन और मृत्यु के बंधन से छुटकारा पाने को कहा जाता है, उसके लिए पाँच सिद्धांत दिए। अभी हम लोग नीचे में बात करेंगे। बौद्ध धर्म के उपदेशों के संग्रह को किस नाम से जाना गया? तो त्रिपिटक। बौद्ध धर्म में तीन ग्रंथ लिखे गए हैं महान महान, जिसे त्रिपिटक कहा गया है। बौद्ध के गृह त्याग यानी कि घर छोड़ने की घटना को क्या कहलाया गया? तो बुद्ध ने जब घर छोड़ी अपने, तो उस घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा गया। और प्रतीक चिन्ह क्या है? घोड़ा। ठीक ना। उपनिषद क्या है? उपनिषद क्या है? देखिए, उपनिषद का शाब्दिक अर्थ होता है गुरु के समीप बैठना। उपनिषद दार्शनिक ग्रंथ है, एक प्रकार का क्या है? फिलोसफिकल, फिलोसफर ग्रंथ है, ठीक, फिलोसफी का बुक है एक, यही समझ लीजिए, जिनका मुख्य उद्देश्य था ज्ञान की खोज करना। क्या था? ज्ञान की खोज करना। अगला हमारा क्या है? जैन धर्म में त्रिरत्न से आप क्या समझते हैं? तो देखिए, जैन धर्म में तीन रत्न बताए गए हैं, यानी जैन जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकार महावीर स्वामी जो हुए, उनके द्वारा मृत्यु और जीवन के बंधन से मुक्त पाने के लिए तीन प्रकार के हमें ये रत्न अपनाने चाहिए: सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और सम्यक आचरण। ठीक, यह महावीर जी का कहना था। धर्म चक्र प्रवर्तन से आप क्या समझते हैं, यानी धर्म चक्र प्रवर्तन क्या है? तो देखिए, महात्मा बुद्ध ने जब ज्ञान की प्राप्ति हुई, उसके बाद अपना पहला मोटिवेशनल स्पीच जो दिया, यानी कि अपना पहला उपदेश दिया, ठीक ना, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला जो उपदेश दिया उसे ही धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया। ठीक, जो अशोक स्तंभ में दिया था, सारनाथ के अशोक स्तंभ में, इसे ही धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया। बस इतनी सी बात है। त्रिपिटक क्या है? तो अभी हम लोग बात किए थे कि, कि बौद्ध धर्म में तीन ग्रंथ हैं, ठीक, बौद्ध धर्म में तीन महान महान ग्रंथ हैं, उसे ही त्रिपिटक कहा जाता है। महात्मा बुद्ध की उपदेश को एक साथ तीन भागों में बांटा गया, जिसे त्रिपिटक कहा गया। ठीक, पहला पिटक है सूत पिटक। क्या है? सूत पिटक। दूसरा है विनय पिटक और तीसरा है अभिधम्म पिटक। सूत पिटक जिसमें बुद्ध धर्म, बुद्ध के उपदेश हैं, यानी कि बुद्ध के मोटिवेशन थॉट्स हैं। दूसरा क्या है? विनय पिटक, जिसमें बौद्ध के भिक्षुक यानी कि बौद्ध धर्म के जो शिष्य थे उनके किस प्रकार रहना चाहिए, अनुशासन की बातें कही गई हैं। और तीसरा है अभिधम्म पिटक, जिसमें बुद्ध के दार्शनिक विचार का तथ्यों का वर्णन है। ठीक, फिलोसफिकल जो थॉट्स थे उनके विचारों का वर्णन है। अब देखिए, ये जो तीनों पिटक हैं, सूत पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक, जो भी व्यक्ति इन तीनों पिटकों को पढ़ लेता है उसे त्रिपिटकाचार्य कहा जाता है। त्रिपिटक जो आचार्य यानी त्रिपिटकाचार्य, ठीक, त्रिपिटकाचार्य। राहुल सांकृत्यायन जो कि महान लेखक हैं, वह त्रिपिटकाचार्य कहे जाते हैं, क्योंकि उन्होंने तीन, तीनों पिटकों का अध्ययन किया है। ठीक, जैन धर्म के पाँच सिद्धांत कौन से हैं? तो जैन धर्म के पाँच सिद्धांत हैं जो जीवन और मृत्यु के बंधन से छुटकारा दिलाने के लिए कहे जाते हैं। पहला है सत्य बोलना, सत्य बोलिए, हमेशा सच बोलिए। दूसरा है चोरी न करना। तीसरा क्या है? अहिंसा नहीं करना, ठीक, किसी भी जीव की हत्या नहीं करना, अहिंसा मतलब वही हुआ। और चौथा है संपत्ति नहीं रखना, अपने पास संपत्ति को जमा करके नहीं रखना। पांचवा है ब्रह्मचर्य का पालन करना। तो ये जैन धर्म के पाँच प्रमुख सिद्धांत हैं। प्रत्येक जैन धर्म का व्यक्ति इन पाँचों सिद्धांतों का पालन करता है, ठीक। अगला है हमारा कालांतर में जैन धर्म किन दो समुदायों में बढ़ गया। देखिए जैसे ही महावीर स्वामी की देहांत हो गया उसके बाद जो है जैन धर्म दो समुदायों में बट गया। पहला था श्वेतांबर, दूसरा था दिगंबर। श्वेतांबर जो समुदाय के, श्वेतांबर जैन धर्म के जो समुदाय थे वे श्वेत यानी कि सफ़ेद वस्त्र पहना करते थे, केवल सफ़ेद, केवल सफ़ेद वस्त्र ही पहनेंगे। और दिगंबर जो समुदाय के व्यक्ति थे, दिगंबर धर्म के, वे क्या है कि जैन धर्म में कुछ भी कपड़ा नहीं पहनेंगे। दिगंबर समुदाय के व्यक्ति बहुत कम पाए जाते हैं, ठीक। उसके बाद जिस प्रकार जैन धर्म दो भागों में बढ़ गया महावीर स्वामी के देहांत के बाद, उसी प्रकार बौद्ध धर्म भी गौतम बुद्ध के देहांत के बाद दो समुदायों में बढ़ गया। एकदम सेम टू सेम लगेगा कि दोनों बौद्ध धर्म और जैन धर्म भाई भाई है, ठीक ना। इस देखिए क्वेश्चन क्या है, कालांतर में बौद्ध धर्म किन दो समुदायों में बढ़ गया? तो यह बढ़ गया था बौद्ध धर्म हीनयान और महायान। हीनयान और महायान। हीनयान समुदाय के लोग बुद्ध के उपदेशों को मानते थे, जबकि महायान समुदाय के लोग मूर्ति पूजा पे बल देते थे कि बुद्ध की हम मूर्ति को पूजा करेंगे। अब आपको कौन सा अच्छा लगता है आप हमें कमेंट में बताइएगा, देखेंगे आपका भी थॉट्स कैसा है। अगला क्वेश्चन क्या है, जैन धर्म का प्रचार प्रसार भारत से बाहर क्यों हुआ? तो देखिए जैन धर्म का प्रचार प्रसार ना भारत से बाहर बहुत कम हो पाया। क्यों? क्योंकि जैन धर्म का धर्म पालन बहुत कठोर था, सामान्य व्यक्ति इसका पालन नहीं कर पाएगा, इतना कठोर है, ठीक ना। और जिसके कारण इसे मुख्य रूप से व्यापारी वर्ग ने पालन किया, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे कठोर हिंसा नहीं करना, यानी कि किसी भी जीव को नहीं मारना। जबकि अगर सामान्य व्यक्ति मान लीजिए किसान वह करता है तो किसान को तो अपने खेत में कीड़े मकोड़ों को मारने के लिए क्या करेगा, मारना तो पड़ेगा। तो ऐसे में वह जैन धर्म का पालन नहीं कर पाएगा, ठीक। अहिंसा नहीं करना, शाकाहारी रहना है जैन धर्म में। तो ये सारे लोग इस प्रकार के जो बहुत कम ही लोग पालन कर पाए, जिसके कारण यह धर्म विदेशों में नहीं फैल पाया। जबकि बौद्ध धर्म, आपको क्या बात ही क्या करनी है, बौद्ध धर्म पूरे के पूरे विदेश में छाई हुई है, ठीक ना। देखिए गौतम बुद्ध अष्टांग मार्ग कौन से थे? तो गौतम बुद्ध के अष्टांग मार्ग कौन से थे?
सॉरी, गौतम बुद्ध ने समस्त दुखों को छुटकारा पाने के लिए, मानव के समस्त दुखों को छुटकारा पाने के लिए आठ सिद्धांत बताए, उसे अष्टांगिक मार्ग कहा गया। पहला है सम्यक दृष्टि, दूसरा है सम्यक संकल्प, तीसरा है सम्यक वाक, चौथा है सम्यक कर्म, पांचवा है सम्यक आजीव, छठा है सम्यक व्यायाम और सातवां है सम्यक स्मृति और आठवां है सम्यक समाधि। यानी कि इन सभी नियमों को आपको पालन करना है, ठीक, गौतम बुद्ध के अनुसार। अब हमारा बत्तीस नंबर क्वेश्चन आता है, बुद्ध ने गृह त्याग का निर्णय क्यों किया? यानी कि घर को छोड़ने, गृह मतलब होता है घर और त्याग मतलब छोड़ना, यानी कि घर को छोड़ने का निर्णय क्यों किया? देखिए, गौतम बुद्ध का विवाह हो गया था, एक पुत्र हो गया था जिसका नाम राहुल था और उसकी पत्नी जो कि काफ़ी सुंदर थी, ठीक ना। तो गौतम बुद्ध इन सांसारिक सुखों से संतुष्ट नहीं हुए और एक दिन जब वे सड़क भ्रमण पर निकले थे, ठीक ना, राजा थे, राजा के पुत्र थे, तो एक दिन सड़क भ्रमण पर निकले तो उन्होंने चार प्रकार के दृश्य देखे। पहला दृश्य क्या देखा? चार प्रकार के दृश्य देखे। पहला दृश्य देखा कि एक बूढ़ा व्यक्ति पूरा अपने शरीर से जर्जर हो चुका है और पूरी पूरा तड़पता रहा है, ठीक ना। पहला दृश्य देखा बूढ़ा व्यक्ति को जो कि शरीर से जर्जर हो चुका था। दूसरा दृश्य देखा उन्होंने एक बीमार व्यक्ति का, एक बीमार व्यक्ति जो कि पूरी तरह से बीमार से ग्रस्त था। तीसरा चित्र देखा एक मृत शव का जो कि मृत शव के पीछे पीछे उसके परिजन रोते हुए जा रहे थे। और चौथा दृश्य देखा एक किसका, एक साधु का, एक संन्यासी का। तो इन चार दृश्यों को देखकर बुद्ध का जो हृदय था ना वो खिन्न खिन्न हो गया और उन्होंने फैसला किया कि नहीं, मुझे सांसारिक बंधनों में नहीं बंधना है, मुझे गृह त्याग कर मुझे परम ज्ञान की तलाश में खोज में जाना है। और इसी कारण वे घर को त्याग करने का निर्णय ले लिए, जिसे महाभिनिष्क्रमण भी कहा गया, घर छोड़ने की, ठीक ना। और हमारा अंतिम दो क्वेश्चन है, महावीर स्वामी पर संक्षिप्त टिप्पणी या संक्षिप्त नोट या संक्षिप्त परिचय जो बोलिएगा, ठीक। देखिए, महावीर स्वामी जिनका वास्तविक बचपन का नाम वर्धमान था, इनका जन्म 540 ईस्वी पूर्व कुंडल ग्राम में हुआ, वैशाली के निकट, ठीक। अब महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकार थे और जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक, ठीक माने जाते हैं। उसके बाद ये जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं। महावीर स्वामी के पिता सिद्धार्थ था, पिता का नाम सिद्धार्थ और माता का नाम त्रिशला थी, ठीक। और वर्धमान अपने विवाह यशोदा नामक कन्या से की, जिसमें उनकी एक पुत्री हुई जिसका नाम हुआ प्रियदर्शना, ठीक। बाद में ये अपने शिष्य से ही एक इनका विवाह करवा देते हैं, ठीक ना।
तीस वर्ष की आयु में ये गृह त्याग कर दिए और बारह वर्षों की कठिन तपस्या के बाद इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई ऋजुपालिका नदी के तट पर। ठीक, ये एक छोटी सी जानकारी थी, ज़्यादा बड़ा मैं जानकारी को बढ़ावा नहीं देना चाहता, इसलिए गौतम बुद्ध पर भी एक छोटी सी परिचय है। गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम सिद्धार्थ था। इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में कपिलवस्तु बिहार में हुआ। इनके पिता का नाम शुद्धोधन थे और माता महामाया, ठीक ना। इनका विवाह एक अति सुंदरी कन्या, रूपवती कन्या यशोधरा से हुई। बाद में इनका एक पुत्र हुआ, सारा मैं बता देता हूँ, लिख नहीं पाया। इनका एक पुत्र हुआ जिसका नाम था राहुल, बाद में उसकी भी देहांत हो जाती है। और ये सांसारिक चीज़ों से संतुष्ट न हुए, जिसके कारण ये जो है उनतीस वर्ष की अवस्था में, उनतीस वर्ष की अवस्था में उन चार दृश्यों को देखकर गृह त्याग का निर्णय किया और अंत में गृह त्याग कर देते हैं। और सोलह वर्षों की कठिन तपस्या के पश्चात इन्हें ज्ञान की प्राप्ति होती है बोध गया के निकट बोधि वृक्ष के सामने, ठीक। तो इस प्रकार गौतम बुद्ध की एक संक्षिप्त परिचय है और इसमें आप ये भी ऐड कर सकते हैं कि इनका प्रथम उपदेश जो है अशोक स्तंभ में सारनाथ में दिया गया, जिसे धर्म चक्र परिवर्तन कहा गया। और बाद में बौद्ध के कुशीनगर में निर्वाण यानी कि देहांत हो गया अस्सी वर्ष की आयु में। तो ये एक छोटा सा परिचय है। तो आई होप कि आपको बौद्ध धर्म और जैन धर्म के बारे में काफ़ी कुछ जानकारियाँ मिल गई होंगी इस वीडियो के माध्यम से। तो प्लीज़ दोस्त, चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और अगर कोई दोस्त है तैयारी कर रहे हैं इस प्रकार का तो उन तक भी शेयर कर दीजिएगा। पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए और दूसरों को भी पढ़ाइए, अपने देश को आगे बढ़ाइए। धन्यवाद।